नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर कमलेश कुमार मौर्य, PAHALWAN GURUDEEN विधि महाविद्यालय पनारी, ललितपुर के विधि विभाग का विभागाध्यक्ष, आज पुनः आप लोगों के समक्ष एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हूँ। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे भारतीय संविदा अधिनियम अठारह के अंतर्गत संविदा क्या है एवं वैध संविदा के आवश्यक तत्व क्या है। इससे पहले कि मैं अपना व्याख्यान प्रारंभ करूँ, कृपया हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कीजिए एवं हमारे इस चैनल को अनिवार्य रूप से सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। तो आइए जानें सर्वप्रथम इसका इंट्रोडक्शन। कोई भी वाणिज्यिक व्यवहार उसके पक्षकारों के आपसी समझ पर आधारित होता है। इस आपसी समझ या विचार को सामान्यतः पक्षकारों के आशय को प्रभावी करने के लिए लिख लिया जाता है। इस प्रकार की औपचारिक अभिव्यक्ति को ही संविदा के रूप में जाना जाता है। इन संविदाओं में पक्षकारों के अधिकार एवं दायित्वों का समावेश होता है, जो उन्हें अपने संविदात्मक दायित्वों को पूरा करने में सहूलियत प्रदान करता है। भारतीय संविदा अधिनियम अठारह उन विधिक सिद्धांतों को संहिताबद्ध करता है जो संविदा को प्रशासित करते हैं। अधिनियम मुख्य रूप से विधिता प्रवर्तनी वैध संविदाओं के तत्वों को निर्दिष्ट करता है। साथ ही कुछ विशेष प्रकार के संविदात्मक संबंधों जैसे क्षतिपूर्ति, प्रत्याभूति, निक्षेप, गिरवी, संविदा कल्प, समाश्रित संविदाओं को स्पष्ट करता है। आइए जानें संविदा क्या है, व्हाट इज़ अ कॉन्ट्रैक्ट. यद्यपि सभी संविदा करार हैं तथापि सभी करार संविदा नहीं होते। एक ऐसा करार जो विधिता प्रवर्तनी है एक संविदा है। करार जो विधि द्वारा प्रवर्तनी नहीं है वह संविदा नहीं है। किंतु वह करार शून्य करार है या जो कदापि प्रवर्तनीय नहीं है, अथवा शून्यकरणीय करार जो केवल करार के एक पक्ष के द्वारा प्रवर्तनीय है के रूप में रहते हैं। उपयुक्त परीक्षण हमारे मस्तिष्क में एक स्वाभाविक प्रश्न पैदा करता है कि करार एवं संविदा का सटीक अर्थ क्या है। करार एक वचन है अथवा एक प्रतिज्ञा अथवा व्यतिकारी वचनों का संवर्ग। करार में एक व्यक्ति का प्रस्ताव अथवा प्रस्थापना सम्मिलित है जो अन्य व्यक्ति के स्वीकृति हेतु आशयित है। यदि ऐसा करार विधि द्वारा प्रवर्तनीयता धारित करे तो वह संविदा होगा।
अब अधिनियम की धारा दो बी में परिभाषित वचन की परिभाषा को समझ लेते हैं। जबकि वह व्यक्ति जिससे प्रस्थापना की जाती है उसके प्रति अपनी अनुमति संज्ञापित करता है, तब वह प्रस्थापना प्रतिग्रहित हुई कही जाती है। प्रस्थापना प्रतिग्रहित हो जाने पर वचन हो जाती है। अधिनियम की धारा दो ई करार को परिभाषित करते हुए कहती है, हर एक वचन और ऐसे वचनों का हर एक संवर्ग जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल हो, करार है। धारा दो एच संविदा शब्द को परिभाषित करते हुए कहती है, वह करार जो विधिता प्रवर्तनी हो संविदा है। उपयुक्त व्याख्या के आधार पर हम इसे अधोलिखित प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं। <clears throat> प्रस्थापना, प्रतिज्ञा, प्रतिफल, करार। करार में दो पॉइंट आएँगे आपके, विधिता प्रवर्तनीय और विधिता प्रवर्तनीय नहीं। अगर विधिता प्रवर्तनीय है तो ऐसे करार या तो संविदा होंगे या फिर शून्यकरणीय करार। अगर विधिता प्रवर्तनीय नहीं है तो ऐसे करार शून्य करार होंगे। आइए जानें वैध संविदा के आवश्यक तत्व, essential of a valid contract. अब हम वैध संविदा के आवश्यक तत्वों की व्याख्या करते हैं। अधिनियम की धारा 10 के अनुसार सब करार संविदा है यदि वे संविदा करने के लिए सक्षम पक्षकारों की स्वतंत्र सहमति से किसी विधि पूर्ण प्रतिफल के लिए और किसी विधि पूर्ण उद्देश्य से किए गए हैं और एतद द्वारा अभिव्यक्तता शून्य घोषित नहीं किए गए हैं। अतः एक वैध संविदा के निर्माण हेतु निम्नलिखित तत्व वर्तमान होने चाहिए। पहला, प्रस्ताव एवं स्वीकृति के माध्यम से विधिक दायित्व सृजित करने का आशय होना चाहिए। दूसरा, पक्षकारों की स्वतंत्र सहमति आवश्यक है। तीसरा, संविदा में प्रवेश हेतु योग्यता या क्षमता सुनिश्चित होनी चाहिए। चौथा, विधिपूर्ण प्रतिफल वर्तमान होना चाहिए। और पांचवा, विधिपूर्ण उद्देश्य संविदा की विषय वस्तु होती है। उपयुक्त आवश्यक तत्वों की व्याख्या निम्नलिखित प्रकार से की जा सकती है। प्रथमतया एक प्रस्ताव होना चाहिए जिसकी स्वीकृति भी होनी चाहिए। इस तरह के प्रस्ताव और उसकी स्वीकृति द्वारा पक्षकारों के बीच कानूनी दायित्व सृजित होना चाहिए। परिणाम स्वरूप यह उस व्यक्ति पर जिसने प्रतिज्ञा की है कुछ करने के लिए नैतिक दायित्व उत्पन्न करता है। इसी प्रकार यह वचनदाता को करार की पूर्णता का दावा अधिकार प्रदान करता है। इस प्रकार के कर्तव्य एवं अधिकार विधिक होने चाहिए, मात्र नैतिक नहीं। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण मामले।
वेलफोर बनाम वेलफोर के मामले में पति ने पत्नी को जितनी अवधि तक वे अलग रहें के लिए जीवन निर्वाह भत्ता देने का वचन दिया। जब वह अपने वचन पालन में असफल रहा तो पत्नी ने उस वचन की प्रवर्तनीयता के लिए न्यायालय में वाद दायर किया। जैसा कि यह एक घरेलू प्रकृति का करार था, अतः यह निर्धारित हुआ कि इस मामले में किसी विधिक दायित्व का की स्थापना नहीं हुई है। नेक्स्ट, दूसरा तत्व पक्षकारों की स्वीकृति। स्वीकृति का अर्थ है आशायित पक्षकारों का ज्ञान और अनुमोदन। इसे दूसरे रूप में मानसिक तत्व की पहचान के रूप में देखा जा सकता है, जिसे मतक्त कहते हैं। पश्चात ऐसी स्वीकृति को स्वतंत्र होना चाहिए। स्वीकृति को स्वतंत्र तब कहा जाएगा जब वह उत्पीड़न, अनुचित दबाव, कपट, मिथ्या व्यवदेशन अथवा भूल से प्रभावित न हो। जहाँ किसी पक्षकार की सहमति स्वतंत्र नहीं होती, वहाँ उस पक्षकार के विकल्प पर संविदा शून्य करणीय होती है। आइए उदाहरण से समझें। ए बी को गोली से मारने की धमकी देता है। यदि बी ने उसे दो हजार रुपये नहीं दिए, बी ऐसा करने को सहमत हो जाता है। यहाँ करार उत्पीड़न से प्रभावित है और बी के विकल्प पर शून्य करणीय है। तीसरा हमारा आवश्यक तत्व है एक वैध संविदा के निर्माण हेतु पक्षकारों की क्षमता। एक व्यक्ति की क्षमता या अक्षमता का निर्धारण करने के लिए विभिन्न पहलुओं पर गौर करना होगा। भारतीय संविदा अधिनियम की धारा 11 इस मुद्दे पर प्रावधान करते हुए स्पष्ट करती है कि एक व्यक्ति जिसने वयस्कता की आयु प्राप्त नहीं की है एवं जो स्वस्थ मस्तिष्क का नहीं है और किसी विधि के अंतर्गत जिसके वह अध्याधीन है, संविदा करने के योग्य नहीं है, को किसी संविदा में शामिल होने के लिए अक्षम माना जाना चाहिए। विधि ऐसे व्यक्ति को संविदा में सम्मिलित होना निषेध करती है जो अवयस्क हो, अस्वस्थ चित्त का हो या जब वह स्वस्थ चित्त का हो उसे छोड़कर, और सी ऐसा व्यक्ति जो संविदा में शामिल होने के लिए अन्य रूप से अयोग्य हो, जैसे विदेशी शत्रु, दिवालिया, दोषसिद्ध इत्यादि। नेक्स्ट हमारा देखेंगे आवश्यक तत्व। चतुर्थ तत्व विधिपूर्ण प्रतिफल की विद्यमानता। सामान्यतः प्रतिफल का अर्थ है किसी कार्य को करने या न करने के बदले मुआवजा। इसे क्विड प्रो क्या या तत्प्रतित या कुछ के बदले अन्य कोई चीज़ वापस करने के रूप में संदर्भित किया जा सकता है। ऐसा प्रतिफल एक विधिपूर्ण प्रतिफल होना चाहिए। आइए उदाहरण से समझें। आ बा को अपनी पुस्तक सौ रुपये में बेचने के लिए सहमत होता है। यह बा का सौ रुपये अदा करने का वचन आ के अपना पुस्तक बेचने के वचन के बदले प्रतिफल है और आ का पुस्तक बेचने का वचन बी के या बा के सौ रुपये अदा करने के वचन के बदले प्रतिफल है। नेक्स्ट हमारा आवश्यक तत्व देखेंगे हम। अंतिम तत्व संविदा के लिए यह निर्धारित करता है कि वह ऐसी प्रकृति की होनी चाहिए जिसे विधि ने अवैध या शून्य घोषित कर रखा हो। अवैध करार वे होते हैं जिन्हें विधि द्वारा स्पष्ट या विवक्षित रूप से निषेधित कर दिया गया हो। शून्य करार उनमें से एक है जिसका कोई विधिक प्रभाव नहीं होता है। उदाहरण स्वरूप, जान से मारने की धमकी देना या अपमानजनक या अपमान सूचक बयान को प्रकाशित करना या लोकनीति के विरुद्ध करार करना अवैध प्रकृति का है। इसी प्रकार ऐसा कोई करार जो किसी व्यापार, विवाह या विधिक प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न करने के लिए हो, शून्य करार के अच्छे उदाहरण है। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।